दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आपको क्यों हर सुबह सेब का सिरका खाली पेट पीना चाहिए। सेब का सिरका एक तरह की दवा है। सेब का सिरका आपके शरीर में बैक्टीरिया को मारता है और फंगस को मारता है। तो सेब का सिरका एंटीबायोटिक दवा की तरह भी काम करता है और एंटी फंगल दवा की तरह भी काम करता है। लेकिन जिस प्रकार एंटीबायोटिक दवा शरीर में जाकर बैक्टीरिया को मारने के साथ साथ इंसान के शरीर को भी नुकसान पहुंचाती है, इसके विपरीत सेब का सिरका शरीर में जाकर बैक्टीरिया और फंगस को तो मारता है, लेकिन इंसान के शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। ये इसका सबसे बड़ा फायदा है। तो जब भी आपको किसी एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़े या किसी एंटी फंगल दवा की ज़रूरत पड़े तो आप इसकी जगह पर सेब के सिरके का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अगर आपका गला खराब हो गया है या आपका कोई जख्म है जो ठीक नहीं हो रहा है तो आप सेब के सिरके का नियमित सेवन शुरू करें। आपके शरीर में जितने भी कीटाणु होंगे, जर्म्स होंगे, बैक्टीरिया होंगे, वायरस होंगे, वह मर जाएंगे। लेकिन अगर आप सेब के सिरके का रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस ही कम हो जाएंगे। इसके अलावा सेब का सिरका वजन कम करता है। अगर आप एक चम्मच सेब का सिरका हर रोज सुबह पीते हैं तो इससे तीन महीने में आपका सवा किलो वेट कम होता है। और अगर आप दो चम्मच सेब का सिरका हर रोज पीते हैं तो इससे तीन महीनों के दौरान आपका पौने दो किलो वजन कम होता है। तो अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं फिर आपको हर रोज सुबह सेब का सिरका पीना चाहिए। सेब का सिरका कोलेस्ट्रॉल कम करता है, इसलिए अगर आप हर रोज सुबह सेब का सिरका पिएंगे तो आपको दिल की बीमारी नहीं होगी, आपकी नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल नहीं जमेगा, आपको हार्ट अटैक नहीं आएगा, आपको स्ट्रोक नहीं आएगा, आपको पैरालिसिस नहीं होगा। तो ये सेब के सिरके के एक बहुत ही जबरदस्त फायदे हैं। आप सेब के सिरके को एक प्रकार के हार्ट हेल्थ के टॉनिक के तौर पर, यानी दिल की सेहत को बनाए रखने के टॉनिक के तौर पर हर रोज सुबह ले सकते हैं। सेब का सिरका पीने से हाई ब्लड प्रेशर भी कम हो जाता है, क्योंकि जब शरीर में कोलेस्ट्रॉल कम होगा तो ब्लड प्रेशर अपने आप कम हो जाएगा। और अगर आपका ब्लड प्रेशर कम होगा तो इससे आपको किडनी की बीमारी होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। यानी अगर आप हर रोज सेब का सिरका पीते हैं तो आपकी किडनी भी खराब नहीं होगी। सेब का सिरका अगर आप हर रोज सुबह पीते हैं तो इससे आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल रहेगा। सेब का सिरका पीने से इंसुलिन सेंसिटिविटी 19% से लेकर 34% तक बढ़ जाती है, यानी आपका शरीर इंसुलिन के प्रति संवेदनशील बन जाता है, जिससे अगर आपके शरीर में थोड़ी सी भी इंसुलिन पैदा होती है तो उतनी से ही आपका शुगर लेवल कंट्रोल में आ जाता है। इसे अगर हम दूसरी भाषा में कहें तो सेब का सिरका पीने से आपका ब्लड शुगर लेवल 19% से लेकर 34% तक कम हो जाता है। सेब का सिरका पीने से भोजन के बाद वाला शुगर लेवल भी कम होता है और सुबह खाली पेट का शुगर लेवल भी कम होता है। तो जिनको डायबिटीज है उनको हर रोज सुबह सेब का सिरका जरूर पीना चाहिए। मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कि आपको सुबह सेब का सिरका कैसे पीना है।
अगर आपके घर में किसी और को डायबिटीज़ है और आपको नहीं है तो आपको सेब के सिरके का सेवन शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि सेब का सिरका पीने से डायबिटीज़ होने का खतरा कम होता है। और अगर आपके घर में पहले से ही डायबिटीज़ की बीमारी है तो आपको डायबिटीज़ होने का खतरा ज़्यादा है। इसलिए आपके लिए सेब का सिरका बहुत अच्छा है, इसे आज से ही पीना शुरू कर दें। अगर आपके कभी नाखून खराब हो जाएं, नाखूनों के अंदर इन्फेक्शन पैदा हो जाए, तो आप एक हिस्सा सेब का सिरका और एक हिस्सा पानी लेकर अपने नाखूनों को इस सेब के सिरके में डुबोएं। ऐसा कुछ दिन करने से ही आपके नाखूनों में जो इन्फेक्शन होता है वह ठीक हो जाता है। आप सेब के सिरके से जख्मों को भी साफ कर सकते हैं। सेब के सिरके से अगर जख्मों को साफ किया जाए तो जख्म जल्दी भर जाते हैं, क्योंकि यह जख्मों के अंदर बैक्टीरिया को मार देता है। तो इसके लिए थोड़े से पानी में, जैसे एक कटोरी पानी में दो से तीन चम्मच सेब का सिरका मिलाएं और इस पानी से जख्मों को धोएं। इससे आपके जख्म जल्दी भर जाएंगे। जख्मों को साफ करने के लिए और जख्मों का इलाज करने के लिए सेब के सिरके का इस्तेमाल लगभग 2000 साल पहले किया जाता था, क्योंकि उस समय कोई और ज़्यादा दवाएं नहीं होती थी और जंग में जो सिपाही जख्मी होते थे उनके जख्मों का इलाज करने के लिए सेब के सिरके का इस्तेमाल किया जाता था। अगर आप हर रोज सुबह सेब का सिरका पीते हैं तो आपको फूड पॉइजनिंग होने के चांसेस कम होंगे, क्योंकि सेब का सिरका ई कोली नाम के बैक्टीरिया को मार देता है। ई कोली बैक्टीरिया भोजन के अंदर पैदा होता है और इसी की वजह से आमतौर पर फूड पॉइजनिंग होती है। तो अगर किसी को फूड पॉइजनिंग कभी हो भी जाए तो उसे सेब का सिरका पीना चाहिए। इससे फूड पॉइजनिंग के लक्षण जल्दी ठीक हो जाते हैं। अगर आपकी त्वचा खराब हो चुकी है, जैसे इसके ऊपर फोड़े फुंसियां हो चुके हैं, कील मुहांसे निकलते हैं, अपनी त्वचा को रोगमुक्त बनाने के लिए आप सेब के सिरके में थोड़ा सा पानी मिलाकर किसी कॉटन की सहायता से, रुई की सहायता से अपने चेहरे के ऊपर लगाएं। इससे आपकी त्वचा अंदर से बिल्कुल साफ हो जाएगी। त्वचा के रोम के अंदर जो गंदगी होती है वह निकल जाएगी। इससे आपकी त्वचा के ऊपर जो फोड़े फुंसियां हो रहे हैं, जो कील मुहांसे निकल रहे हैं, वह नहीं निकलेंगे और आपकी त्वचा एकदम से साफ नजर आएगी। सेब का सिरका बुढ़ापे के लक्षणों को दूर रखता है, क्योंकि सेब का सिरका पीने से त्वचा के ऊपर जल्दी झुर्रियां नहीं पड़ती। इससे आपको बुढ़ापा देर से आता है। तो लंबे समय तक जवान दिखने के लिए हर रोज सुबह सेब का सिरका जरूर पिएं। सेब के सिरके को त्वचा के ऊपर लगाने से एक्जिमा भी ठीक हो जाता है। तो अगर आपको एक्जिमा है तो आप सेब के सिरके को थोड़े से पानी में मिक्स करके अपनी त्वचा के ऊपर लगाएं, इससे आपका एक्जिमा ठीक हो जाएगा। आप सेब के सिरके को पानी में मिक्स करके अपने फेस के ऊपर फेस वॉश की तरह या टोनर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके चेहरे के ऊपर जितने भी बैक्टीरिया होंगे वह मर जाएंगे और आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे नहीं पड़ेंगे, झाइयां नहीं पड़ेंगी और अगर पहले से झाइयां पड़ चुकी हैं तो वह ठीक हो जाएंगी। तो स्किन के लिए सेब का सिरका बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। सेब का सिरका एक तरह के लेक्सेटिव की तरह काम करता है, यानी ये पेट को साफ करता है। तो जिन लोगों को कब्ज है उनके लिए तो ये रामबाण औषधि है। इसलिए अगर आप हर रोज सुबह सेब का सिरका पीते हैं तो आपकी कब्ज दूर हो जाएगी और आपका पाचन बेहतर बन जाएगा, आपको खाया पिया हजम होने लगेगा और आपकी भूख बढ़ जाएगी। जिन लोगों को भूख नहीं लगती है उनके लिए सेब का सिरका बहुत अच्छा होता है। सेब का सिरका एक और बहुत अच्छा काम करता है, ये हमें कैंसर से बचाता है। यह शरीर में कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। तो ये भी हर रोज सेब के सिरके को पीने का एक फायदा है।
सेब के सिरके में मैग्नीशियम होता है, आयरन होता है, फास्फोरस होता है, मैंगनीज होता है, अमीनो एसिड्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। तो सेब का सिरका पीने से हमारे शरीर में बहुत सारे पोषक तत्वों की कमी भी दूर होती है। तो अभी मैं आपको बता देता हूं कि आपको किस तरह से सुबह सेब के सिरके को पीना है। सुबह उठने के बाद खाली पेट एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच सेब का सिरका मिलाइए और बस इसे खाली पेट पी लीजिए। बहुत ही आसान है। अगर आप पानी को गुनगुना नहीं करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल टेम्परेचर पर जो पानी होता है उसमें सेब का सिरका मिलाकर भी पी सकते हैं। बस एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब के सिरके को मिलाना है और बस पीना है। इसी से आपको बताए गए सभी स्वास्थ्य लाभ मिल जाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।